कर दोस्तों में विनायक बहुत बहुत स्वागत करते हूं आपका आज की सने वीडियो में बड़ी अपडेट देने जा रहा है तो वीडियो को पूरा देखिए उसके पहले अगर आप चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब करके बहुत अपडेट आप हमारे चैनल से मिस ना कर सको दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि तमिन लाडू ने 30 जून तक सभी चीजों को आगे बढ़ा दिया है 30 जून तक लॉक्डाउन को आगे बढ़ा दिया है आपको बता दे कि जो भी जोन और कंटेन्मेंट एरिया के बाहर के छेत्र हैं उनको हाला कि थोड़ी बहुत चूट दी गई है पर यहां पर बता दे कि 30 जून रात 12 बजे तक पूरे राज जिमें पूजास्थाल होटल सेवाए अतित्मन रंजन सेवाए शॉपिंग मॉल सेक्षिनिक संस्थान ये सब बंद रहेंगे वहीं मुख्य मंत्री एड़ेपी पालन स्वामी ने ये भी बता तो तमिल लाडू से जितनी वे अंतर रास्टी उडाने है वो 30 जून तक कनफर्म हो चुका है कि इनका जो सस्पेंशन है वो ऐसे ही बना रहेंगा बता दे दोस्तों आपको इसी बीच जो बड़ी ख़बर निकल कर आ रही है वो ये है कि तमिल लाडू ने कल कोविड-19 के सबसे बड़े जो रिकॉर्ड है उसको कायम कर दिया है चिन्नाई भर में किवाल 804 सहीत राज जमेकुल 1150 लोगों ने सकारात्मक परिक्षन किया है पॉजिटिव पाये गए हैं वहीं कल मृत्तिव भी काफी ज्यादा हुई है और बता दे कि इसी के सांत ये जो अधिक जो सबसे ज्यादा रिकॉर्ड है यहां पर बना हुआ है और यहां पर आपको बताना चाहेंगे कि रिपोर्ड ये भी बता रही है कि नायदी स्कॉर्ट हॉल में चिन्नेई महामारी की स्तिती के कारण सुनवाई शुरू में वीडियो कॉन्फरेंसिंगे माध्यम से की जा रही है जैसा कि मुख नायदीस अमरेश्वर प्रताप साही के नेत्रित में उच्छ न्याले प्रसासनिक समिती द्वारत तई किया गया था वहीं ऑनलाइन मोट पर काफी सारी सुनवाई हो रही है वहीं मेंदूर बेंच में भी काफी सारे जो न्याले हैं उनके काम काज जाए जाएंगे तो दोस्तों यह कंप्लीट डीटेल है तमिलाडू से जहां पर की तीस तारिक तक काफी सारी चीजों को सस्पेंट कर दिया गया है कैसी लगी आपको यह चोटी से अबडेट कमेंट करके पताए अगर आपका कोई भी सवाल सुजाओ या सजिशन रह जाता है है अजया है